दोस्तों, आज हम जानेंगे भारत के मध्य प्रदेश राज्य में स्थित Sagar district के बारे में कुछ रोचक फैक्ट के साथ ही खूबसूरत पर्यटन स्थलों के बारे में। तो चलो शुरू करते हैं। सागर जिला मध्य प्रदेश के उत्तर मध्य क्षेत्र में बसा हुआ है। यह देश का हृदय जिला भी कहलाता है, जो ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और प्राकृतिक रूप से काफी ज्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। दोस्तों, इस शहर के नाम की उत्पत्ति हिंदी शब्द सागर से हुई है, जिसका अर्थ झील या समुद्र है। ऐसा इसलिए कि एक बड़ी और सुंदर झील के चारों ओर सागर जिले का निर्माण किया गया है, जिस कारण इसे झील नगरी भी कहा जाता है। फ्रेंड, सागर शहर अत्यंत रमणीय, शांत वातावरण, मन को प्रफुल्लित करने वाला शहर है, जहां प्रेम व्यवहार एवं आपसी भाईचारा सर्वप्रथम आता है। यहाँ के लोग काफी मिलनसार एवं सहयोग की भावना रखने वाले होते हैं। फ्रेंड, सागर एक व्यापक मैदानी इलाका है, जिसमें निचले जंगली पहाड़ है। इस जिले में प्रमुख रूप से धसान, बेबस, बीना और सोनार आदि नदियों से इस शहर की पानी की आपूर्ति होती है। यह शहर समुद्र तल से 427 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह भोपाल से 170 किलोमीटर उत्तर पूर्व की तरफ राष्ट्रीय राजमार्ग 146 पर है और भारत की राजधानी दिल्ली से 673 किलोमीटर दक्षिण पूर्व की तरफ राष्ट्रीय राजमार्ग 44 पर है। दोस्तों, अगर बात करें इस जिले के क्षेत्रफल की तो सागर जिले का क्षेत्रफल दस हजार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है और 2011 की जनगणना के अनुसार सागर की जनसंख्या 22 लाख के लगभग है। सागर की साक्षरता 77.52% है। महिला पुरुष अनुपात यहाँ पर आठ सौ छियानवे महिलाएं प्रति 1000 पुरुषों पर है। जिले की जनसंख्या विकास दर 2001 से 2011 के बीच 17.62% रहा है। फ्रेंड, यह क्षेत्र तौर पर बुंदेलखंड के रूप में जाना जाता है। इसके उत्तर में छतरपुर, टीकमगढ़ और ललितपुर, पश्चिम में विदिशा व अशोकनगर, दक्षिण में नरसिंहपुर, पश्चिम दक्षिण में रायसेन तथा पूर्व में दमोह जिले की सीमाएं लगती हैं। इस जिले के दक्षिणी भाग से कर्क रेखा होकर गुजरती है। फ्रेंड, यह एक प्रमुख सड़क एवं कृषि व्यापार केंद्र है, जहां तेल एवं आटा पिसाई, घी प्रसंस्करण, हथकरघा, कपास बुनाई, बीड़ी निर्माण और रेलवे इंजीनियरिंग के उद्योग है। सागर शहर भारत भर में अपने विश्वविद्यालय, जिसका नाम डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय है, और सेना की छावनी के कारण जाना जाता है। अभी अभी इसका नाम भाग्योदय अस्पताल के कारण भी प्रसिद्ध हुआ, जिसका नाम करण जैनों के प्रसिद्ध संत श्री विद्यासागर महाराज के नाम पर रखा गया है। यहाँ पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज एवं फॉरेंसिक साइंस प्रयोगशाला भी है। दोस्तों, सागर संभागीय मुख्यालय भी है, जिसके अंतर्गत छह जिले आते हैं: सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवाड़ी है। दोस्तों, आप जानते हैं सागर जिले के खूबसूरत दर्शनीय पर्यटक स्थलों के बारे में, जो पर्यटकों को काफी ज्यादा आकर्षित करते हैं, जैसे लाखा बंजारा झील। लाखा बंजारा झील सागर शहर का एक प्रमुख पर्यटन स्थल है। यह झील बहुत बड़ी क्षेत्रफल में फैली हुई है। यह झील Sagar City के मध्य एरिया में स्थित है। इस झील के चारों तरफ सागर शहर बसा हुआ है। इस झील का निर्माण लाखा बंजारा नाम के एक व्यापारी ने किया था। झील में आप बोटिंग का मजा ले सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारी गतिविधियां होती हैं। झील के चारों तरफ आपको बहुत सारे मंदिर देखने के लिए मिल जाते हैं। इस झील को सागर तालाब भी कहा जाता है। अटल पार्क, ये पार्क अस्पताल रोड पर बनाया गया है। पहले इस पार्क का नाम अमृत पार्क था, जिसका नाम बदलकर पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर अटल पार्क कर दिया गया है। फ्रेंड, इस पार्क की लंबाई 1.70 किलोमीटर है, जिसमें cycle track, pathway, swimming pool, अनुभूति garden, children garden, cafe house और खाने के व्यंजनों की व्यवस्था के लिए चौपाटी भी बनाई गई है। छोटी झील किनारे बनाए गए इस पार्क में फूल पौधों के साथ फलदार और छायादार पौधे भी लगाए गए हैं, ताकि छोटी झील में आने वाले पक्षियों को बैठने के लिए प्राकृतिक माहौल उपलब्ध हो। यह जिले का पहला सबसे बड़ा पार्क होगा जो दार्शनिक होगा। एरण सागर। एरण सागर एक पुरातात्विक स्थल है। यहाँ पर आपको एक मंदिर देखने के लिए मिलता है। यह मंदिर बहुत ही प्राचीन है। यह मंदिर विष्णु भगवान को समर्पित है। इस मंदिर में आपको विष्णु भगवान की वराह अवतार की 10 फीट ऊंची प्रतिमा देखने के लिए मिलती है। इस पूरी प्रतिमा में देवी देवताओं की प्रतिमा को उकेरा गया है। यहाँ पर आपको विष्णु भगवान के नरसिंह प्रतिमा भी देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर आपको एक प्राचीन स्तंभ भी देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर बहुत सारी खंडित मूर्तियां भी है। एरण सागर जिले के बीना तहसील में स्थित है। यह जगह बीना नदी के किनारे है। आप यहाँ घूमने के लिए आ सकते हैं। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य। नौरादेही वन्यजीव अभ्यारण्य सागर में घूमने की एक मुख्य जगह है। यह सागर का एक प्रमुख पर्यटन आकर्षण है। यहाँ आपको विभिन्न प्रकार के जंगली जानवर देखने के लिए मिल जाते हैं। यह अभ्यारण्य सागर के जबलपुर रोड पर स्थित है। आप यहाँ पर आकर पिकनिक मना सकते हैं। आपको यहाँ पर विभिन्न प्रकार के पक्षी की प्रजाति देखने के लिए मिलती है। यहाँ पर आपको हिरण, चीता, लुमड़ी जैसे जंगली जानवर देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पर बाघ को भी लाया गया है और वह भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। ये जगह बहुत अच्छी है। आप यहाँ पर आकर अपना समय बिता सकते हैं। दोस्तों, इनके अलावा भी Sagar district में कई सारे खूबसूरत व दर्शनीय स्थल मौजूद है। पर आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।